इसमें विल्कम तो माई न्यू ब्लॉग इसमें हम लोग बहुला गोधाम में आये हैं यहां पर आज जो है कोरी बनाए जाएगी कोरी जो कुलों से वर्षा करके बनाए जाएगी कोलों की हुली से करते हैं गाईस हम लोग आज बहुला गोधाम गोधाम में हुली मनाने के लिए जा रहे हैं मेरा रोर से वहाँ जाने के लिए बस की बहुस्ता की गई है बस से हम लोग बहुला गोधाम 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 पहुंच गें इस गोधाम के चारो हुल हर्यारी का वातावर्ण है आम चिक्यू अनप्रिकार की सभी प्योनों से या स्थान भरा हुआ है पेड पौधे पित्वी पर इस्वर का दूसरा रूप है जो हमें जीवन प्रदान करता है सांत लेने के लिए हमें आक्सीजनर पेड़ से ही प्राप्त होता है मुंबई से यहां पर आकर सभी लोग बहुत प्रफुलित हैं यहां गौसाला तलासरी वाफिय में इस्थित है दाहनुस से इसकी दूरी 23 किलो मीटर है यहां की देखरेक स्री दामोदर प्रफुजी के देखरेक में होता है जिनोंने 3000 से इंदिक गायों को बद करने से बचाया यहीं पर हमारे गुरू स्री दौरका दाज जी लेकर आए हम लोगों को यहां पर अभी गुलाल से होली नहीं खेली जाएगी यहां पर फूलों से होली खेली जाएगी यहाँ पर सभी लोगों के लिए नास्ते का बहुत ही अच्छा प्रभंद किया गया है देखें सभी लोग नास्ता कर रहे हैं यहाँ पर गाय माता की देखवाल की बहुत ही सुंदर विवस्ता बनाई गई है गाय को अमरिज जैसे दूद देने वो अनिक गुलों के चलते से दर्तिपरमाता के संबान पुझ्य माना जाता है भारत में गाय को देवी का दरजा प्राप्ट है ऐसी मानता है कि गाय के शरीर में तैटिस करोंड देटाओ का निवास है इंदू धर्म में हैं माना जाता है कि गोदान सबसे बड़ा दान होता है गोदान से मुच्छ की प्राक्ति होती है गाय के घी तो गोमुत्र को बहुत पुवित्र माना गया है जो आर्वेदिक और सुद्यों के रूप में उपयोग किया जाता है हम सभी लोग फूरों की होली खेलने की तयारी कर रहे हैं सभी लोग मिलकर फूरों की पंखड़ी को निकालकर रिकत्तित कर रहे हैं पहले स्रीकिस्ने और राधा रानी को उनों की होली से केला जाएगा यहां आकर सभी लोग बहुत खुश और उस्ताइट हैं हमारे गुरु जी के सानित में हर सार उनों की होली मनाई जाती है हमारे गुरु जी और सभी प्रभु जी मिलकर राधा रानी को खुश्न जी की वधिमा को लेकर आना हैं पहले राधा रानी और भगवान किस्तिक के साथ होली मनाए जाएगी तो यहां पर क्रितन का प्रोग्राम चलेगा उसके बाद सभी लोग मिलकर उस्ताफ रुख पूलों की होली मनाएंगे चले घज कर दूँ जाएगी तो यहां प्रोग्राम को घज जाएगी तो यहां जाएगा फूलों की हुली एक उसाफ रूख तेवार है जो भारत में हर साल मनाया जाता है रंग बिरंगे फूलों का यह तेवार पगवान कृस्तियो राधा के प्रेम और बसंत्रत के आगमन का प्रतीक माना जाता है फूलों से खेले जाने वाली फूली ब्रज मजुरा तो बर्षाना में बड़े धूम दाम से मनाई जाती है गाइस हम सभी लोगों ने बहुला गोसाला धाम में आखर फूलों की हूली खेला यहां पर हमें बहुत अच्छा लगा अमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें आपकिसना हरी हरी राम राम हरी हरी